हेलो बच्चों, आज मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने एग्ज़ाम्स में अच्छे से स्कोर कैसे कर सकते हो। हंड्रेड परसेंट स्कोर करने के लिए आपको क्या-क्या बातों का ध्यान रखना है। बहुत सारे बच्चे हैं जिनका अब बहुत सारे स्कूल्स में पेपर चल रहे हैं, तो छोटी क्लास, बड़ी क्लास, तो ये टिप जो है वो हर क्लास के बच्चों के लिए यूजफुल होगी कि आप हंड्रेड परसेंट अपने पेपर में स्कोर कैसे कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले बच्चों, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है कि आप अपने सिलेबस को लिख के याद करिए। जो भी कंटेंट आपको करना है आप उसको लिख के याद करिए। ओरली तो करिए, मगर लिखने का रिटर्न वर्क ज़रूर करिए, क्योंकि जब हम किसी चीज़ को लिख लेते हैं तो हमारे हाथ से, हमारे माइंड से वो अच्छे से निकल जाता है, हमें लर्न हो जाता है वो। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ तो मैथ्स है। तो मैथ्स में जो डर लगता है बच्चों को, कुछ बच्चे क्या है ओरली कर देते हैं सवालों को, तो ओरली मत करिए, लिख के क्वेश्चन में क्या दिया है उसको प्रॉपरली लिख के सॉल्व करिए। उसके बाद सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ है कि क्वेश्चन पेपर को अटेम्प्ट कैसे करना है। अटेम्प्ट करने का सबसे बेस्ट तरीका बच्चों है कि आप सबसे पहले मार्क कर लीजिए उस क्वेश्चन पेपर में कि आपको कौन-कौन से क्वेश्चंस आते हैं। तो आप अगर उन क्वेश्चंस को पहले करेंगे तो आपका जो टाइम है वो बच जाएगा पेपर को अटेम्प्ट करने का, क्योंकि आप उन क्वेश्चंस पे टाइम वेस्ट नहीं करेंगे जो क्वेश्चन आपको आता नहीं है और आप लगे हुए हैं उसको सॉल्व करने में। तो ये सीनियर क्लासेस के लिए स्पेशली बच्चों के लिए है कि जैसे फिजिक्स में न्यूमेरिकल है, केमिस्ट्री में न्यूमेरिकल है, बायोलॉजी के अंदर कोई कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, तो उसके लिए आपको जो है अपने पेपर को इस तरह डिवाइड करना है कि आप मार्क कर लीजिए कि आपको कौन सा क्वेश्चन आता है, तो आप उसको पहले अटेम्प्ट करिए, तो आपके वो मार्क्स जो हैं वो आप पक्के कर लेंगे, क्योंकि वो क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व भी होगा और आपको आता है इसलिए भी सॉल्व हो जाएगा। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज है कि आप लॉन्ग क्वेश्चन से पहले स्टार्ट करिए, मतलब पांच नंबर के क्वेश्चंस को पहले अटेम्प्ट करिए और उसके बाद फिर आप उससे पीछे के सेक्शंस पे जाइए, मतलब कि five marks to three marks, then two mark and then one mark. तो उससे क्या होगा कि आपका जो लॉन्ग क्वेश्चन है पांच मार्क के दो क्वेश्चन होते हैं ज्यादा से ज्यादा दो तीन, तो आपका जो टाइम है वो बच जाएगा और आपकी स्कोरिंग अच्छी हो जाएगी। तो क्वेश्चन जो आता है उसको किया और जो क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन है डी सेक्शन है उससे स्टार्ट किया, तो वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो जाएगा। अब बायोलॉजी की टीचर हूं मैं, तो बायोलॉजी के कंटेक्स्ट से भी इलेवन ट्वेल्थ के बच्चों के लिए बताना चाहती हूँ। इलेवंथ के लिए होम एग्जाम, ट्वेल्थ के लिए आगे जिनके अभी एग्जाम्स होंगे, कि आप सबसे पहले सेक्शन डी को अटेम्प्ट करिए, ठीक है। उसके बाद बायो के बच्चों के लिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि आप डायग्राम को सुंदर और अच्छा बनाइए और वेल लेबल करिए। तो उससे क्या है कि एक आपका फर्स्ट पेपर जो स्टार्ट करते ही पहला पेज खुलेगा उसमें टीचर को ये इंप्रेशन होगा कि आप अपने कंसेप्ट में क्लियर हैं और आपने डायग्राम सुंदर बनाया है, जो लिखा अच्छा है, तो एक आपके पेपर को चेक करने की एक अच्छी बेस बन जाती है। तो ये चीजें बच्चों आपके लिए बहुत जरूरी हैं।
और छोटी क्लास के अंदर जिन बच्चों के पेपर हो रहे हैं उसमें भी यही चीज़ एप्लीकेबल होती है कि आप पहले उन क्वेश्चन को सॉल्व करिए जो आते हैं, डी पार्ट से शुरू करिए और चीज़ों को लिख के याद करिए, ठीक है। तो ये था बच्चों आज के एग्जाम के लिए जो अभी चल रहे हैं उनके लिए छोटे-छोटे टिप्स। अगर आप इन टिप्स को फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आपको 100% मार्क्स लाने से कोई नहीं रोक सकता है। तो अच्छे से लिख के प्रैक्टिस करिए, बार-बार कंटेंट को रिवाइज करिए, जो जिस दिन पढ़ा है उसको अगले दिन पहले रिवाइज करिए, फिक्स फिर नेक्स्ट कंटेंट को आगे बढ़ाइए। तो इससे आपको क्या होगा, पीछे का भी याद हो जाएगा और आगे का कंटेंट जो है वो कैरी फॉरवर्ड होगा। तो बच्चों इस चैनल पे आपको फ्री काउंसलिंग भी दी जाती है। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड कोई क्वेरी है, किसी कंटेंट से रिलेटेड कोई क्वेरी है, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई करूंगी। तो I hope आज की वीडियो आपके लिए यूजफुल होगी। अगली बार फिर किसी इसी तरह की नई वीडियो के साथ मिलेंगे। तब तक बच्चों all the best, take care.